हेलो, आज हम यहाँ पे insert tab के add-ins ग्रुप के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे get add-ins, तो हमने यहाँ पे get add-ins यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद add-ins ओपन हो जाएगा। तो ये तभी काम करेगा जब हमारे पास यहाँ पे इंटरनेट होगा, तभी ये काम करेगा। तो यहाँ पे ये सभी कैटेगरीज आ गई हैं। किस कैटेगरीज को हमने यहाँ पे ऐड करना है वो यहाँ पे कैटेगरीज हैं। तो ये देखो ऑल कैटेगरीज, जैसे हमने ये ऐड करना है तो यहाँ पे ऐड पे क्लिक करेंगे तो add-ins में ये ऐड हो जाएगा। या और यहाँ पे सभी ये कैटेगरीज दी गई हैं, जैसे एजुकेशन, इससे रिलेटेड हमने यहाँ पे कुछ ऐड करना है, जैसे ये विकीपीडिया ये ऐड करना है तो हम यहाँ पे ऐड पे क्लिक करेंगे और कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। तो कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद ये add-ins में ऐड हो जाएगा। ये देखो ऐड होने के बाद ये विकीपीडिया राइट हैंड साइड की पेन पे आ जाएगा। विकीपीडिया में अगर हमने यहाँ पे कुछ भी सर्च करना है, जैसे कीबोर्ड के बारे में, तो हम यहाँ पे कीबोर्ड लिखेंगे। कीबोर्ड लिखा, कीबोर्ड लिखने के बाद यहाँ पे सर्च पे क्लिक करेंगे। सर्च पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये सर्च करके दे देगा कि ये यहाँ पे कीबोर्ड से रिलेटेड जो भी है यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद सपोज़ करो यहाँ पे हमने कोई वर्ड यहाँ पे इंसर्ट करना है, तो यहाँ पे हम इसको सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे प्लस साइन पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये इंसर्ट हो जाएगा। ये देखो यहाँ पे इंसर्ट होके आ जाएगा। इसके बाद ये यहाँ से बंद किया। बंद करने के बाद अगला है my add-ins. तो इसमें क्या होता है, जो हमने यहाँ से ऐड किया होता है वो यहाँ पे आ जाता है my add-ins. तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये देखो सी आर आर पे क्लिक करेंगे तो ये देखो हमने यहाँ पे ये ऐड किया हुआ है एक विकीपीडिया एक People Graph. तो इनको दोनों को यहाँ से अगर रिमूव करना है तो हम यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, रिमूव पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे रिमूव पे क्लिक करेंगे, ये हट जाएगा। इसी प्रकार इसको रिमूव करना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, रिमूव पे क्लिक करेंगे, रिमूव, तो ये भी यहाँ से रिमूव हो जाएगा। इसके बाद यहाँ से इसको बंद किया। बंद करने के बाद आगे है बिंग मैप्स। तो बिंग मैप्स कुछ यहाँ पे डेटा दिया गया है, तो उस डेटा का मैप बन के आ जाता है, उसको बोला जाता है बिंग मैप्स। इसके बाद आगे है People Graph. तो People Graph क्या होता है, इसको समझने के लिए हम सेकंड शीट को यहाँ पे ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे दिया गया है नेम ऑफ डिपार्टमेंट, ये डिपार्टमेंट दिए गए हैं। टोटल एम्प्लॉयज़, कितने एम्प्लॉयज़ यहाँ पे काम कर रहे हैं ये यहाँ पे दिए गए हैं। तो हमने यहाँ पे इनका People Graph क्रिएट करना है। तो इसको क्रिएट करने के लिए हम यहाँ पे People Graph पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ट्रस्ट this add-ins यहाँ पे क्लिक करेंगे।
यहाँ पे क्लिक करने के बाद तो ये यहाँ पे नकली डेटा यहाँ पे दिया गया है। People graph को यहाँ से छोटा करेंगे तो यहाँ पे इसको खींचेंगे और यहाँ पे छोड़ेंगे और थोड़ा और करेंगे, ये देखो यहाँ पे, तो ये यहाँ पे आ जाएगा। नकली डेटा है, हमने क्या है इस डेटा का People Graph क्रिएट करना है। तो ये कैसे होगा, इसको क्रिएट करने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे इस People Graph के ऊपर। इसके बाद यहाँ पे ये यहाँ पे डेटा आ जाएगा, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये जो टाइटल दिया गया है इसको अगर हम ये चेंज करना चाहते हैं तो इस टाइटल को हम चेंज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे इसको मिटाया, ये मिटाने के बाद यहाँ पे लिखेंगे टोटल एम्प्लॉइज़। यहाँ पे टोटल एम्प्लॉइज़ लिखा, लिखने के बाद सेलेक्ट योर डेटा यहाँ पे क्लिक करेंगे, डेटा को सिलेक्ट करेंगे। तो ये डेटा है, इसको सिलेक्ट करेंगे क्योंकि इसका People Graph हमने क्रिएट करना है। ये सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करेंगे। ये देखो क्रिएट पे क्लिक करने के बाद इस डेटा का People Graph यहाँ पे बन के आ जाएगा। तो जो यहाँ पे डेटा दिया गया होता है उसका यहाँ पे People Graph बन के आ जाता है। अगर इसकी हमने सेटिंग चेंज करनी है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे People Graph के ऊपर यहाँ पे क्लिक करेंगे, सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद ये यहाँ पे रेड में आया हुआ है, इसको अगर चेंज करना है येलो में तो ये हम यहाँ पे टाइप पे सेकंड टाइप पे क्लिक करेंगे, ये सेकंड टाइप में आ जाएगा। ये देखो ये सेकंड टाइप में आ गया। अगर ये थर्ड टाइप में चाहिए, ऐसा चाहिए तो हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे, इसमें ये चेंज हो जाएगा। अगर हम इसका थीम चेंज करना चाहते हैं, थीम पे क्लिक करेंगे, ये सभी थीम आ जाएंगे। जैसे ये यहाँ पे फर्स्ट वाला दिया गया है, सेकंड पे क्लिक करेंगे, ये सेकंड थीम यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। थर्ड पे करेंगे, ये थर्ड थीम यहाँ पे आ जाएगा। या जो भी यहाँ पे थीम चाहिए, जैसे ये थीम चाहिए तो इस थीम में ये बन के आ जाएगा। तो ये यहाँ से हम थीम भी चेंज कर सकते हैं। इसके बाद शेप, अगर इसकी शेप चेंज करना चाहते हैं, ये जो People Graph यहाँ पे बन के आया हुआ है, जैसे ये पीपल ये ग्राफ बन के आया हुआ है, इसकी शेप चेंज करनी है तो हम इस शेप पे क्लिक करेंगे। तो ये यहाँ पे फर्स्ट शेप है, सेकंड चाहिए तो ये हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये सेकंड शेप यहाँ पे आ गई। अगली चाहिए यहाँ पे क्लिक किया है, ये अगली शेप आ जाएगी People Graph बन के। इसके बाद ये शेप चाहिए तो इसमें आ जाएगा। तो हम जिस भी इसमें शेप में क्लिक करेंगे उसी का यहाँ पे People Graph बन के आ जाएगा। इसमें क्लिक किया, इसमें ये People Graph बन के आ जाएगा। तो इस प्रकार हम यहाँ पे ये जो डेटा दिया गया है इसका People Graph यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने add-ins ग्रुप के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।